Indian Premier League के तेरहवें सीजन का आगाज उन्नीस सितंबर से यूनाइटेड अरब अमीरात में होना है। चेन्नई सुपर किंग की टीम अब ट्रेनिंग के लिए तैयार है। पिछले सप्ताह टीम के दो खिलाड़ी समेत कुल तेरह सदस्य कोविड उन्नीस पॉजिटिव पाए गए थे, जिसके बाद टीम का क्वारंटाइन पीरियड बढ़ा दिया गया था। दीपक चहर और ऋतुराज गायकवाड़ कोविड उन्नीस पॉजिटिव पाए जाने वाले दो क्रिकेटर्स थे और इन दोनों को छोड़कर बाकी टीम अब ट्रेनिंग सेशन में हिस्सा ले सकती है। क्वारंटाइन पीरियड खत्म होने से ही सीएसके की नई जर्सी भी लॉन्च हो गई है। सीएसके की नई जर्सी में ड्वेन ब्रावो, महेंद्र सिंह धोनी और रविंद्र जडेजा नजर आ रहे हैं। सीएसके के ओवरसीज खिलाड़ी फाफ डुप्लेसी और लुंगी एनगिडी भी टीम में जुड़ चुके हैं। सीएसके की टीम दुबई में ताज होटल में ठहरी हुई है। सुरेश रैना और हरभजन सिंह दो ऐसे सीनियर खिलाड़ी हैं जो आईपीएल दो हज़ार बीस से अपना नाम वापस ले चुके हैं। दोनों ने निजी कारणों का हवाला देते हुए टूर्नामेंट से बाहर होने का फैसला लिया। वहीं आपको बता दें, सीएसके के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से सीएसके ने अपनी नई जर्सी का लुक शेयर किया है। दरअसल कमेंट्स में फैंस ने मांग की है कि रैना अब आईपीएल दो हज़ार बीस में वापसी के लिए तैयार हैं तो उन्हें वापस बुलाया जाए। वहीं आपको बता दें, रैना दुबई आने के बाद स्वदेश लौट गए, जबकि भज्जी टीम के साथ दुबई नहीं पहुंचे थे और कहा जा रहा था कि वो टीम से बाद में जुड़ेंगे। वहीं खबरों की माने तो भज्जी अपना फैसला CSK team मैनेजमेंट को बता चुके हैं। हालांकि अभी तक भज्जी या सीएसके की ओर से कोई आधिकारिक बयान सामने नहीं आया है। सीएसके ने अभी तक इन दोनों क्रिकेटरों का कोई रिप्लेसमेंट भी घोषित नहीं किया है। खैर, आपको क्या लगता है हमारे कमेंट बॉक्स पर मेंशन करना ना भूलें। L D news room की रिपोर्ट।